खनियाधाना थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम गुडर में पंजाब नेशनल बैंक की शाखा में अज्ञात चोरों ने धावा बोल दिया है। गैस कटर से ताले तोड़े, फिर तिजोरी को भी तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन बदमाश असफल रहे। वहीं गैस कटर और अन्य सामान छोड़कर बदमाश मौके से भाग खड़े हुए। देखिए ये रिपोर्ट। शिवपुरी जिले के पिछौर अनुविभाग के खनियाधाना थाना प्रभारी रत्नेश यादव ने बताया कि रात्रि के समय अज्ञात चोरों ने खनियाधाना थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्राम गोडर की पंजाब नेशनल शाखा में धावा बोल दिया। आसपास के घरों में पहले चोरों ने बाहर से कुंडी लगाई, उसके बाद चोरों ने गैस कटर से बैंक के ताले काटे, उसके बाद अंदर तिजोरी को भी गैस कटर से काटने का प्रयास किया, लेकिन इसमें चोर असफल रहे। वहीं अब इस मामले में पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
देखिए, वैसे तो मैं कोई इस बारे में जानकारी देने का कोई सक्षम अधिकारी नहीं हूँ, फिर भी जहाँ तक मुझे जो जानकारी मिली है वो ये है कि सुबह जानकारी मिली ग्रामवासियों की तरफ से कि आपके ब्रांच के ताले टूटे हुए हैं, तो हमने आके यहाँ पे मौके पे जो शिनाख्त की है, ताले टूटे मिले। उसके बाद हमने थाने में सूचना दर्ज कराई है। उसके बाद आगे जो पुलिस टीम है वो अपनी कार्रवाई कर रही है। कोई नुकसान वैसे नहीं है, फाइनेंशियल लॉस नहीं है। सुबह का तकरीबन सात सवा सात के आसपास ग्रामवासी जो गांव के आसपास के रहने वाले लोग हैं उनकी तरफ से फ़ोन आया मेरे पास, दो तीन लोगों की तरफ से। उसके बाद ये जानकारी मुझे मिली।
क्या सर आज बैंक?
सुबह सुबह जो है अ, कोई बैंक के कर्मचारी यहाँ थाने पर आए थे। उन्होंने बताया कि गूडर में जो पंजाब नेशनल बैंक है उसकी एक शाखा है, उसके ताले टूट गए हैं। उन्होंने अंदर जा कर के नहीं देखा था। फिर मैं यहाँ से तत्काल अपने फोर्स के साथ रवाना होकर के गया तो मैंने वहाँ देखा तो वहाँ पर गैस कटर छोड़ करके जो भी चोर आए थे उन्होंने गैस कटर का इस्तेमाल किया। उन्होंने सारे ताले गैस कटर से तोड़े, आसपास के जो घर थे उनकी कुंडियाँ बाहर से ही लगा दी थी और फिर उन्होंने तसल्ली से गैस कटर से जो है सारे ताले तोड़े और जो उनकी मेन सेफ है जिसमें पैसा रखते हैं उसको भी उन्होंने काटने का प्रयास किया, लेकिन वो सफल नहीं हुए और सारा सामान अपना वो वहीं छोड़ करके चले गए। हाँ, बैंक के अलार्म को जब मैंने चेक किया और उनके वहाँ के प्रबंधन से पूछा तो उनका ये कहना था कि साहब इसके कनेक्शन में प्रॉब्लम है तो ये कभी भी बच जाता है, इसलिए हमने इसको ऑफ कर रखा है। और कुछ समय पहले तक पुलिस ने वहाँ पर एक पुलिस ने मदद करके इनको एक गार्ड अरेंज किया था, जो गार्ड अभी डिसकंटिन्यू हो गया है। हमने फिर से इनको कहा है कि आप गार्ड और ये अलार्म सिस्टम सही कराएं, और अगर अलार्म सिस्टम वहाँ बजता तो कहीं ना कहीं जो है इतनी भी वो चीज़ नहीं कर पाते। हमारा पुलिस का गश्ती दल रात को एक बजे वहाँ गया है, मतलब एक बजे तक वहाँ कोई घटना नहीं हुई है। और उसके बाद चार बजे मैं स्वयं जो है बामौर से चेकिंग करते हुए जब यहाँ से लौटा तो मैं गूडर में हूटर बजाते हुए निकला हूँ। तो जिस तरीके से वहाँ सामान छूटा पड़ा है उससे ऐसा लगता है कि उन्होंने पुलिस के हूटर को सुन के उन्होंने सारा सामान छोड़ के वो भाग के निकल गए।
बहरहाल अब देखना होगा कि जिला प्रशासन कब तक आरोपियों को ढूंढने में सफलता प्राप्त करती है। Bureau report, MP news, Shivpuri.